राधे राधे, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में हो गए, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए। आज मैं आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ कि अक्षय तृतीया पर अपने बाल गोपाल, लड्डू गोपाल की सेवा आपको कैसे करनी है। अपने अपने बाल गोपाल, लड्डू गोपाल को उठाना है और पंचामृत में गुलाब जल और ऐड करना है। उसके बाद अपने बाल गोपाल, लड्डू गोपाल को स्नान करा देना है। इस टाइम पे मैंने अपने लाल गोपाल, लड्डू गोपाल को पंचामृत से स्नान करा के बैठा दिया है। उसके बाद उनके पूरे शरीर पर मैंने, आप ये देख रहे होगे, चंदन का लेप किया। उनके फेस पर, आंखों को छोड़कर, उनकी आईब्रो के ऊपर, उनके सिर के ऊपर, हर जगह मैंने इनको चंदन का लेप कर दिया है। चंदन का लेप करने के बाद उनका लुक कुछ इस प्रकार से आया है। बगल में मैंने एक तुलसी माला उनके लिए रखी है, क्योंकि मेरी बेटी की पहली तुलसी माला मैंने अक्षय तृतीया पर पढ़ाई थी, इसलिए पूरे दिन इनको इन्हीं के पास रखा। हाथ में बांसुरी दे दी है, लंगोट धारण कराया है और पीले रंग का एक दुपट्टा जिसको कहते हैं ना, भगवान की लैंग्वेज में उसको पीताम्बर बोलते हैं, तो पीले रंग का एक पीताम्बर मैंने धारण कराया है। बस दैट्स इट. क्योंकि मैंने पूरे रंग पे, पूरे शरीर पे चंदन का लेप किया है, तो इस वजह से मैंने केवल उनको लंगोट पहनाई है और पीताम्बर धारण किया है और सिर पे मैंने उनको मोर मुकुट पहना दिया है। इस वजह से, नहीं तो अगर मैं पूरे शरीर पे चंदन का लेप नहीं करती तो मैं इनको पूरे वस्त्र पहनाती और पूरे वस्त्र पहनाने के साथ साथ पैरों पे इनके चंदन का लेप करती। लेकिन मैंने जब पूरे शरीर पे चंदन का लेप किया है और भगवान, हमारे घर में ना मंदिर में जितनी भी प्रतिमाएं हैं, मैंने सबको चंदन का तिलक तो अवश्य लगाया है, सबको चंदन का तिलक अलग अवश्य लगाया है, क्योंकि लक्ष्मी माता की भी विशेष पूजा होती है। और इस दिन ठंडी ठंडी चीज़ों का भोग भगवान को लगाया है और अक्षय तृतीया पर एक अखंड ज्योत अवश्य जलानी चाहिए, जिसका अनंत गुना फल आपको मिलता है। तो ये जल रही है अखंड ज्योत, जो कि मैंने अक्षय तृतीया पर ही जलाई थी। और उसके बाद अक्षय तृतीया पर मैं एक छोटा सा हवन करती हूँ। तो ये छोटा सा हवन कुंड होता है जिसमें सारी हवन सामग्री पड़ी होती है, आपको बस कपूर डाल के इसको जलाना होता है। इसको मैं कपूर डाल के पांच बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करते हुए चला देती हूँ। और उसके बाद अपने घर के जितने भी कमरे हैं, चारों तरफ इन कमरों को मैं इसको, इन चीज़ों को आ, आ, मतलब कपूर की जो धुनी है और हवन की जो धुनी है वो उड़ा देती हूँ। आप पूरा मैं देखिए पीताम्बर हटाकर भी आपको दिखा रही हूँ। अक्षय तृतीया थी तो इसलिए हम उनके लिए ये कुंडल लेके आए ये, और हमने ये कुंडल पहना दिए, छोटे वाले लेके आए थे, बड़े वाले उतार के रख दिए। तो मैंने अभी पीताम्बर हटा के दिखाया है। लंगोट ना हो आपके पास तो आप पैंटी भी इस तरीके से पहना सकते हो लड्डू गोपाल को, उसके लिए उनके लिए अच्छा लेके आ सकते हो। तो इनको मैंने एक तुलसी माला पहना रखी है, एक चैन जो वो पहनते हैं हमेशा वो पहना रखी है। पूरे शरीर पे इस पर मैंने चंदन का लेप लगा रखा है इनका, और उनको एक मोर मुकुट पहना रखा है, दैट्स इट. इसके अलावा मैंने उनको कुछ भी नहीं पहना रखा। हाँ, नीचे मैंने उनको एक अच्छा ज़रूर पहना रखा है। अगर आपके पास लंगोट है तो सबसे बेस्ट लंगोट होता है। उसके बाद मैंने उनको जो भी भोग में दिया है ना, वो सारा भोग का सामान जो है वो वही भोग का सामान है जो उस दिन ठंडकता प्रदान करता है। साथ ही के साथ मैंने उस दिन जो भी आप नई चीज़ खरीद के लेके आओ, जैसे कि मैं दिया लेके आई थी तो मैंने ये चांदी का दिया लेके आई थी। मेरे मन में बहुत टाइम से था कि मैं एक चांदी का दिया लेके जाऊँगी, लेके आऊँगी, तो वो मैंने लड्डू गोपाल के सामने समक्ष जला रखा है। सत्तू का भोग इस दिन कंपलसरी होता है, आम ठंडे होते हैं इसलिए मैंने आम का भोग भी लगा रखा है। बाकी जो भी चीज़ ठंडकता प्रदान करती है आप उनका भोग भी लगा सकते हैं, लेकिन सत्तू का भोग कंपलसरी होता है। बच्चों को लेके मैं पूजा करती हूँ अपनी बेटी को साथ बिठाकर, ताकि जो पूजा की वाइब्रेशन है वो उस तक ज़रूर जाए। आप लोग भी ऐसा अवश्य कीजिए। शाम के समय मैं सिंपली मतलब एक हवन ज़रूर करती हूँ, आपको भी ये हवन अवश्य करना होता है। कपूर इसके ऊपर आप डालिएगा और उसके बाद छोटा सा टिक्की कपूर डालिएगा और ओम नमो भगवते वासुदेवाय पाँच बार आपको बोलना होता है और दो लौंग डाल देनी होती है। तो ये बहुत छोटा सा मिनिमम जो हवन होता है, बहुत ही कम सामग्री में वो हवन मैं अवश्य करती हूँ। और उसके बाद जब ये जल जाता है तो इसकी धुनी मैं सारों कमरों में दे देती हूँ और उसके बाद ला के रख देती हूँ। जब भी कोई ऐसी फेस्टिवल होता है ना तो मैं ये ज़रूर करती हूँ। इसकी गंगा नवमी आ गया, ऋषि सप्तमी आ गया, हाँ अक्षय तृतीया आ गया, तो मैं ये चीज़ ज़रूर करती हूँ। जो भी चीज़ लेके आती हूँ उसको भगवान के समक्ष ज़रूर और ज़रूर रखती हूँ। जैसे कि ये दिया लेके आई थी, ये पूरे दिन मैंने भगवान के समक्ष रखा। अपनी जितनी भी ज्वेलरी मेरे पास यहाँ पे राइट now मौजूद है सबको बाहर निकालती हूँ, सबको थोड़ी सी धूप लगाती हूँ, सब में गंगा जल और गुलाब जल ज़रूर ज़रूर छिड़कती हूँ। उसके बाद रात्रि के समय जो लड्डू गोपाल को ये सारी सामग्री, जो सारी चीज़ें हैं ना, ये सारी चीज़ें लड्डू गोपाल की रात को उतार देनी है। उसके बाद लड्डू गोपाल को या तो स्नान करा दीजिए, अगर स्नान नहीं कराना तो कोई गीले कपड़े से आपको लड्डू गोपाल को पोंछ देना होता है, जो कि बहुत कंपलसरी होता है। सारा सामान उठा के उतार के लड्डू गोपाल को स्नान करा दीजिए। अगर आपको लगता है कि ठंड है, लड्डू गोपाल स्नान नहीं करवा सकते और पूरे दिन चंदन लगा उनको ठंड लग जाएगी, तो आप गीले कपड़े से उनको पोंछ के ये अच्छी तरीके से उनको इत्र सेवा करके, चंदन का इत्र हो गया, हनी का इत्र हो गया, वो लगा कर आराम से सुला सकते हो। तो इस प्रकार से आप अक्षय तृतीया वाले दिन लड्डू गोपाल की सेवा कर सकते हो। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपने यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol.